हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं Rakesh Jhunjhunwala जी के बारे में। यस, Rakesh Jhunjhunwala जी आप सभी लोगों को पता है Stock Market में मतलब अगर देखा गया तो बड़े इन्वेस्टर में सबसे नंबर वन नाम अगर किसी का आता है तो Rakesh Jhunjhunwala सर का ही नाम हम लोगों को देखने को मिल जाता है। एंड डेफिनेटली वो किसी अगर स्टॉक में एंटर करते हैं या फिर एग्जिट करते हैं तो उसकी तो चर्चाएं हम लोग को ज़रूर यहाँ पे बाजार में देखने को मिल जाती है, राइट। अभी उसके च-, मतलब उसके चलते, उस न्यूज़ के चलते क्या हम लोगों ने भी इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वो एक अलग पार्ट है। सो, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, Rakesh Jhunjhunwala जी से रिलेटेड दो स्टॉक्स के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं, जिनसे रिलेटेड बड़ी खबरें हम लोगों को फिलहाल तो देखने को मिल रही है। प्लस कुछ आप लोगों को लेसन्स भी मिलेंगे दोस्तों, जो कि आप लोगों को लॉन्ग टर्म की जर्नी के लिए बहुत ही अच्छा खासा इसका इस्तेमाल होगा। तो ज़रूर वीडियो को आखिर तक देख लेना। जैसे मैंने कहा दो स्टॉक्स की बात होने वाली है दोस्तों, तो जल्दबाजी नहीं करना है, एक एक स्टॉक को हम लोग यहाँ पे डिटेल में कवर करने की कोशिश करने वाले हैं। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले स्टॉक से रिलेटेड। तो उसमें से पहला स्टॉक कौन सा है, तो दोस्तों पहला जो स्टॉक है वहाँ पे हम लोगों को क्या देखने को मिल रही है, गड़बड़ी देखने को मिल रही है। जो दूसरा वाला स्टॉक है वहाँ पे कोई गड़बड़ी नहीं है, वहाँ पे सिर्फ एक नॉर्मल सी न्यूज़ है। सो पहला वाला जो स्टॉक है जहाँ पे अभी हम लोग बात करें, वहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की हम लोग को रेट्स देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। यस, इनके अलग-अलग ऑफिसेज प्रीमाइसेस के ऊपर हम लोग को रेट्स देखने को मिली है। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट रेड करता ही क्यों है? यस, एक ही रीज़न, टैक्स इवेशन, टैक्स की चोरी की है, राइट। अगर 100 करोड़ टैक्स देना था तो 70 करोड़ दे दिया, 30 करोड़ और आना बाकी था, राइट। एंड टैक्स इवेजन करते हैं तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि कहीं ना कहीं तो वो पैसा आप लोगों को ब्लैक मनी के हिसाब से देखने को मिल सकता है, फिजिकल फॉर्म में देखने को मिल सकता है, या फिर कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं यहाँ पे, राइट। हाल ही में ही हम लोगों ने देखा था कि आईटी डिपार्टमेंट ने एक बहुत बड़ी कंपनी, राइट, उनके जो एमडी सीईओ है उनके ऊपर आरोप लगाया था कि उन्होंने जो टैक्स इवेशन किया उसके चलते जो ब्लैक मनी था इसके चलते फार्म हाउस खरीदा करके, राइट। सो इसीलिए यहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की रेड होती है, मतलब समझ जाना कि कंपनी ने टैक्स में कोई ना कोई घपला किया है, ये आरोप रहता है, राइट। आरोप जब तक सिद्ध नहीं होता है ऑब्वियसली वो मतलब जो भी एंटिटी हो या फिर एक इंडिविजुअल हो वो निर्दोषी रहता है। बट फिलहाल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो मार्केट इस न्यूज़ को नेगेटिवली ही रोल प्ले कर देता है। एंड इसके चलते दोस्तों एक कंपनी में हम लोग को आज धज्जियाँ उड़ते हुए देखने को मिली है, एंड वो कंपनी का नाम है India bull real estate. Yes दोस्तों, इंडिया बुल रियल एस्टेट अगर देखा गया तो ये कंपनी ऑलरेडी ऐसी तरीके से अगर हम लोग बात करें बहुत सारे नेगेटिव न्यूज़ के चलते यहाँ पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। और ये आज की बात नहीं, इसके पहले भी हम लोगों ने इस तरीके के बहुत सारे नेगेटिव न्यूज़ देखे, चाहे वो इंडिया बुल रियल एस्टेट की हो या फिर इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस के हो। सो आज की जो न्यूज़ है वो इंडिया बुल रियल एस्टेट से रिलेटेड है। एंड इनके जो अलग-अलग प्रीमाइसेस देखने को मिल जाते हैं, मुंबई की बात करें, गुरुग्राम की बात करें, बेंगलुरु की बात करें, सभी जगह पे 30 से 40 ऑफिसेस है, सभी जगह पे हम लोग को आईटी डिपार्टमेंट की फिलहाल तो रेड देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो सर रेड एग्जैक्टली किससे रिलेटेड थी? ऑब्वियसली वो आईटी डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स नहीं बता सकते, राइट, जब तक वो सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं होती। जैसे वो कंप्लीट हो जाएंगे एंड अगर उन्हें कुछ मिला तो वो डेफिनेटली वो डिस्क्लोज यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, इसके चलते स्टॉक आज देख सकते हैं दोस्तों लगभग पाँच परसेंट हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला है। अगर आप ये कहोगे सर पाँच परसेंट इतनी ज़्यादा गिरावट नहीं रहती, वैसे तो ये स्टॉक गिरते ही रहता है दोस्तों। मतलब अगर मैं पाँच दिन की बात करूँ, ठीक है, एक महीने की बात करूँ सत्रह परसेंट डाउन है दोस्तों, ठीक है, अभी मार्केट डाउन है इसलिए आप वो बोल सकते हैं। चलो छः महीना देख लेते हैं, छः महीने में ही आधा साफ हो चुका है कैपिटल, मतलब जिसने पैसा लगाया होगा वो तो मतलब अटक ही गया, सिक्सटी परसेंट डाउन दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड इस तरीके से देखिए कोई भी स्टॉक ने ऐसे ही सिक्सटी परसेंट डाउन नहीं आता है। हाँ, मैं मान सकता हूँ कि कुछ कुछ अच्छे स्टॉक भी आए हैं, पचास तीस चालीस परसेंट भी आए, बट उनका जो टाइम फ्रेम रहता है वो धीमे धीमे रहता है। एंड वहाँ पे अगर आप आइडेंटिफाई करने जाओगे गिरावट के पीछे की वजह, तो इंटरनल कोई इशू नहीं रहता है। बट येस, इस कंपनी से रिलेटेड ऐसे इंडिविजुअली बहुत सारी खबरें हम लोग को देखने को मिली है। सो, इसीलिए हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं इस कंपनी से रिलेटेड हमेशा रेड फ्लैग देखने को मिलता रहता है। एक साल की भी अगर मैं बात करूँ, मैं थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेता हूँ, नेट स्लो चल रहा है, तो एक साल का भी आप लोगों को रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बट ओवरऑल कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि ये एक बहुत ही डाउटफुल कंपनी है। बहुत सारे लोग फिर भी इस कंपनी में इन्वेस्ट करने से रिलेटेड ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। उसके पीछे का रीज़न एक ही है, Rakesh Jhunjhunwala जी। यस, आरजे ने यहाँ पे इसमें माल उठाया था, तो इसलिए बहुत सारे लोगों ने क्या किया था, बिना सोचे समझे वो भी माल उठा लेते हैं। मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, Rakesh Jhunjhunwala जी अपने हिसाब से चलते हैं, राइट। वो इतने बड़े इन्वेस्टर है, वो कोई भी माल खरीदते बेचते तो वो नाम आ जाता है, राइट। तो उस, उस उनके चलते, मतलब उन्होंने अगर कोई स्टॉक्स को खरीदा है तो हम लोगों ने ब्लाइंडली कॉपी नहीं करना होता है, राइट, क्योंकि उनकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग है। उनका दिन का अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, फॉर एग्जाम्पल खर्चा रहेगा एक लाख रुपया, राइट, तो क्या आप भी एक लाख रुपया खर्चा करोगे? ऑब्वियसली नहीं ना। तो ये चीज़ें हम लोगों को समझनी होती है, उनकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग है। सो ये हम लोगों को यहाँ पे जानना होता है। अगर मैं पूरे एक साल की बात करूँ तो twenty eight to thirty percent down आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट। बीच में जो तेज़ी आई थी वो इसी के लिए आई थी कि यहाँ पे आरजे सर ने इन्वेस्ट किया है एंड बहुत सारे लोगों ने भी किया होगा उसके चलते। देन आप देख सकते हो कंपनी फंडामेंटली वीक रहेगी ना तो वो टिक नहीं पाती है, चाहे वो फिर किसी भी बड़े कितने इन्वेस्टर ने इन्वेस्ट क्यों ना किया हो। सो आप देख सकते हो पाँच साल का भी परफॉर्मेंस कुछ भी नहीं है, फिफ्टी परसेंट डाउन ही है। एंड मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे, ये देखो या तो, तो सब, सब कुछ समझ में आ जाता है। मैंने आप लोगों के लिए सेवन पैरामीटर्स इसीलिए बना के रखे हुए कि अच्छा स्टॉक ना सही बट गलत स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में नहीं पड़ेगा। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से गिरावट देखने को मिली है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर आप जाओगे यहाँ पे तो कोई भी स्ट्रेंथ नजर नहीं आएगा। ऑब्वियसली हम लोगों को यहाँ पे कुछ चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, कॉर्पोरेट एक्शंस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, बट पब्लिक में अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपको एक नाम यहाँ पे जरूर देखने को मिलेगा, कौन सा? यस, Rakesh Jhunjhunwala.
सो, इन्होंने यहाँ पे एक परसेंट से ज़्यादा स्टेक खरीदा था, बट यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं अभी वो एक परसेंट का स्टेक यहाँ पे जा चुका है, मतलब उन्होंने यहाँ पे माल बेच दिया है। अभी कितना बेचा है किसी को पता नहीं, बट इतना तो हम लोग कह सकते हैं एक परसेंट से तो नीचे उनका यहाँ पे डेटा जैसे ही चला जाएगा यहाँ पे हम लोग को वो डिस्क्लोज होते हुए देखने को नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं, देखिए मार्च मंथ की अगर मैं बात करूँ, मार्च मतलब अभी अप्रैल की अगर हम लोग बात करें, ये देखिए अप्रैल का अभी का लेटेस्ट डेटा ये अपडेट हुआ है, राइट। सो ये हम लोगों को यहाँ पे बता रहा है कि आरजे हम लोग को यहाँ पे एग्जिट होते हुए देखने को मिल चुके हैं अप्रैल मंथ में ही, उसी के इसमें ही। सो डेफिनेटली यहाँ पे जो लोग अभी क्या करते हैं आरजे के चलते उन्होंने इन्वेस्ट किया था वो तो अभी अटक गए, राइट। तो ये इस तरीके से ब्लाइंडली किसी को भी कॉपी करना नहीं होता है दोस्तों, राइट। मैं बार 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 कह रहा हूँ, हर किसी की रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग होती है। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग को इंडिया बुल्स रियल इस्टेट से रिलेटेड ये फिलहाल आरोप यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इसके चलते स्टॉक गिर रहा है। एंड वैसे कई साल से ये कंपनी हम लोग को रेड फ्लैग में ही देखने को मिल रही है। तो जितना हो सके आप चाहो तो इस कंपनी से दूर रह सकते हैं। एक ज़माने में 600-700 पे चलता था, बट फंडामेंटली वीक रहेगा तो कोई मतलब नहीं, कभी ना कभी जंप आती रहेंगी बट वो डंप करने के लिए ही। सो ये स्टॉक से आप लोगों ने बच के रहना है। यह हो गया, यहाँ पे हम लोगों ने बात कर ली। अभी आ जाते हैं दोस्तों स्टॉक नंबर टू के ऊपर। स्टॉक नंबर टू भी आरजे के पोर्टफोलियो में है और उसका नाम है डेल्टा कॉर्प। यस दोस्तों, डेल्टा कॉर्प से रिलेटेड भी अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आरजे ने यहाँ पे भी क्या किया है, पूरा एग्जिट नहीं किया है बट कुछ स्टेक उन्होंने यहाँ पे बेचा है। तो जैसे ये खबर आ गई यहाँ पे, तो जिन लोगों ने सिर्फ आरजे ने इन्वेस्ट किया है उनके चलते एग्जिट किया तो उन लोगों ने भी यहाँ पे क्या किया होगा, एग्जिट किया होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे न्यूज़ फ्लैश हो गई हम लोग को फटाफट यहाँ पे गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिली है। बट बाद में रिकवरी क्यों हुई, क्योंकि यहाँ पे बताया गया कि नहीं पूरा नहीं माल बेचा है, कुछ ही बेचा है तो वापस रिकवरी भी हुई। तो देख सकते हो कि इतना बड़ा वो नाम है कि इसके चलते बाजार में हम लोग को फटाफट प्लस माइनस देखने को मिल जाता है। ये देखिए आप लोग चेक कर सकते हैं, Rakesh Jhunjhunwala cut the stake in a Delta Corp. उसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पे देख सकते हो Rakesh Jhunjhunwala sell 25 lakh Delta Corp shares and इसके चलते हम लोग को स्टॉक क्विकली गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो, ये सारी चीज़ें लर्निंग वाली होती है दोस्तों। किसी भी व्यक्ति की आप लोगों ने ब्लाइंडली कॉपी नहीं करना होता है, किसी के भी वीडियोस देख के, मेरे वीडियोस देख के, किसी के भी आप लोगों ने क्या करना होता है, हाँ ज़रूर सुनना होता है, बट जो फाइनल डिसीजन होता है वो आपके खुद के दिमाग के हिसाब से होना चाहिए, राइट। सो इसीलिए आप लोग देख सकते हैं बहुत बड़ा लेसन है, क्योंकि बड़े इन्वेस्टर अपने हिसाब से चीज़ों को फॉलो करेंगे, वो थोड़ी ना आपको पूछ के करेंगे कि हमें बेचना है या खरीदना है। सो ये चीज़ आप लोगों को समझना है। डेल्टा कॉर्प की भी अगर मैं बात करूँ, एक साल में बीस परसेंट ठीक है, पाँच साल में कुछ ज़्यादा खास नहीं है, एंड मैक्सिमम रिटर्न्स भी अगर आप देखोगे तो इतना मतलब ये ट्रेडिंग वाला स्टॉक थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, राइट। जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं उनकी बात अलग है। So Delta Corp and India Bull real estate, ये दो स्टॉक्स की अगर मैं बात करूँ, वहाँ से हम लोग को RJ India bull real estate से तो हम लोग कह सकते हैं आरजे तो बहुत बड़ी क्वांटिटी उन्होंने सेल की होगी, उनका तो नाम भी नहीं दिख रहा है। एंड डेल्टा कॉर्प की अगर हम लोग बात करें तो 25 लाख शेयर्स उन्होंने बेचे हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी वो सारी मैंने कवर कर ली है। तो कंक्लूजन क्या निकल के आया है? कंक्लूजन यही पे निकल के आया दोस्तों कि किसी भी बड़ी व्यक्ति को ब्लाइंडली आप लोगों ने कॉपी नहीं करना है। आरजे सर की बात करें या फिर जितने भी बड़े दिग्गज इन्वेस्टर है उनके पोर्टफोलियो मैं भी देखता हूँ, जो भी स्टॉक्स में वो ऐड करते एग्जिट करते हैं तो उसको स्टडी करना होता है, ना कि उन्होंने ऐड किया तो हम लोग भी ऐड करें, उन्होंने एग्जिट किया तो हम भी एग्जिट करें, राइट। सो ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट लर्निंग होती है जो कि एक बिगनर हमेशा क्या कर देता है, मिस कर देता है, राइट। और ये गलतियाँ हमने भी की है। मतलब अगर किसी बड़े इन्वेस्टर ने एक्स वाई जेड कोई स्टॉक खरीद लिया तो हम भी खरीद लेते हैं, हमें लगता है वो शॉर्टकट है सक्सेस का, क्योंकि वो उन्होंने खरीदा है मतलब रॉकेट बनेगा। दोस्तों आज तक Stock Market के कितने भी इन्वेस्टर्स को लेकर आओ, राइट, किसी का भी रिकॉर्ड हंड्रेड परसेंट नहीं है। हंड्रेड परसेंट समझते हो मतलब किसी ना किसी ने लॉस तो किया ही है। सो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पे समझ में आनी चाहिए। एक बड़े इन्वेस्टर ने तो सीधा बोल भी दिया था कि आप हमें ऐसा ब्लाइंडली कॉपी ना कीजिए, क्योंकि मेरे पोर्टफोलियो में पच्चीस शेयर्स है, अभी मैं एक और शेयर खरीदता हूँ तो कितने हो गए, छब्बीस हो गए, तो बहुत सारे लोग वो शेयर्स एक खरीद लेते हैं। तो ऐसा नहीं, अगर आपको फिर खरीदना है तो पूरा मेरा पच्चीस से छब्बीस शेयर्स ही खरीद लीजिए, तब जाके कुछ हो सकता है, राइट। सो ये बात उन्होंने यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे बताई थी, जो कि आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ गई होगी। सो ओवरऑल इतना ही बताना चाहूँगा दोस्तों कि यहाँ पे आरजे ने इन दो स्टॉक से फिलहाल तो यहाँ पे एग्जिट किया है, तो ज़रूर आप इस वीडियो को चाहो तो लर्निंग पर्पस के लिए वापस एक बार रिवाइज कर सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चाहो तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।